नमस्कार दोस्तों, आज आपको इलास्टिक डालने का सबसे आसान तरीका बताएंगे। ये तरीका आपको कहीं नहीं मिलेगा, आप चाहे प्लाजो में डालें, चाहे पैंट में, चाहे पजामे में। तो देखिए यहाँ पर मैंने इलास्टिक ले लिया है और पजामे का नेफा मोड़कर तैयार कर लिया है। तो इलास्टिक दोस्तों मैंने यहाँ पर साढ़े तेईस का लिया है, इसकी कमर सत्ताईस की है, ये पतला व्यक्ति है। दोस्तों इस तरीके से अनजान से अनजान भाई बहन भी इलास्टिक डाल लेंगे। यहाँ पर डेढ़ इंच इलास्टिक मैंने ले लिया दोस्तों, देख सकते हैं आप। और ये तरीका बिल्कुल आसान है। साढ़े तेईस का इलास्टिक यहाँ पर अब क्या करना आपको, इलास्टिक पर टांका लगा लेना दोस्तों। यहाँ पर गोल कर लेना इलास्टिक को, डबल ट्रिपल यहाँ पर टांका लगा लेना है दोस्तों। इस तरीके से दोस्तों इलास्टिक आपका घूमता नहीं है, सलवट है जो बिल्कुल एक साथ आएंगी। अब क्या करना दोस्तों, चार भाग यहाँ पर कर लेने हैं, काट कर नहीं, निशान लगा कर रबड़ की। इससे क्या होता है, प्लेटा सभी पजामे के घेरे में एक साथ आ जाएंगी। ये बहुत ही और सबसे आसान तरीका है दोस्तों। अब यहाँ पर जो पजामे का हमारे चार जोड़ है, एक निशान को एक जोड़ पर अटैच करेंगे। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर टांका लगा लेना है, पूरा इलास्टिक दब जाए कपड़े के नीचे दोस्तों, और यहाँ पर टांका लगा लें। दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जानकारी से भरपूर आपको इस चैनल पर वीडियो मिलती रहेंगी। प्रत्येक टॉपिक पर दोस्तों इस चैनल पर वीडियो आपको मिलेगी। देख सकते हैं मैंने चारों निशानों को कंप्लीट कर ली है, सारी सलवटां देख सकते हैं अब बिल्कुल एक साथ आ जाएंगी। सबसे पहले नीचे टांका लगाएंगे दोस्तों। जो इलास्टिक हमारा इलास्टिक की कानी पर टांका आना चाहिए दोस्तों। देखिए हमें इस उंगली से पता लगता रहता है कि इलास्टिक कहाँ पर है। पूरी खिंचाई करनी इलास्टिक की, आपको जितना हो सके खींच लेना है। देख सकते हैं बहुत आसान तरीके से दोस्तों आप इलास्टिक अनजान से अनजान भाई बहन भी डाल लेंगे। दोस्तों वैसे तो इलास्टिक डालने के कई तरीके हैं, लेकिन ये सबसे आसान तरीका है। इसमें लेडीज माताएं बहनें भी आसानी से इलास्टिक डाल लेंगी। हाथ वाली मशीन से भी डाल सकते हैं, पीछे एक व्यक्ति को खींचने के लिए कहें तो हाथ वाली से इस तरीके से इलास्टिक डाल सकते हैं। अब एक टांका कंप्लीट होगा दोस्तों, दूसरा टांका बीच में लगाएंगे। देखिए इलास्टिक को पूरा खींचना है आगे पीछे से, और जैसे ही मशीन थमे तब इलास्टिक को छोड़ना है। देखिए ऐसे, नहीं तो सुई टूट जाएगी। दूसरा टांका हमारा कंप्लीट हो गया दोस्तों। तीसरा टांका ऊपर एक पैर का पीछा छोड़ते हुए कानी पर लगाएंगे। तो इस प्रकार देखिए दोस्तों तीनों टांके कंप्लीट हो गए। तागे मैं काट देता हूं। अब दिखाते हैं आपको, देख सकते हैं कितना अच्छे से इलास्टिक डल गया है। सारी प्लेटें दोस्तों एक साथ आ गई हैं, इलास्टिक आपका घूमता नहीं है। दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।